नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात Gyanvapi विवाद के चक्रकाल में फंसे मुस्लिम पक्ष की, जहां शिवलिंग मिलने के बाद मुस्लिम महिलाओं ने पूजा की और Gyanvapi को हिंदू भाइयों को सौंपे जाने की बात भी कही। फिर बात करेंगे mathura Shahi Idgah के चक्रव्यूह में फंसी कट्टरपंथी गैंग की, जिसे लेकर फिर एक याचिका दायर कर तत्काल सील किए जाने की मांग की गई। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे किसानों के चक्रकाल में फंसे भगवंत मान की, जिन्होंने अब पंजाब सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे कश्मीरी पंडितों के चक्रव्यूह में फंसे arvind kejriwal की, जिन्होंने कश्मीरी हिंदुओं का मजाक उड़ाने के बाद अब उनके बचाव में आतंकियों को चेतावनी दी है। चलिए शुरुआत करते हैं चक्रव्यूह की और सबसे पहले बात Gyanvapi विवाद के चक्रकाल में फंसे मुस्लिम पक्ष की, जो एक तरफ तो विवादित ढांचे के अंदर सर्वे रोके जाने का हर मुमकिन प्रयास कर रहा है, लेकिन नाकाम रहा। फिर वजू खाने का सर्वे किए जाने को लेकर भी कई तरह के बहाने किए गए, लेकिन ये कट्टरपंथी गैंग अपने मंसूबों में कामयाब नहीं हो पाई। ऐसे में उस तालाब का सर्वे किया गया जहां से भव्य शिवलिंग निकला है और इस विवादित ढांचे पर मंदिर होने का सबसे बड़ा सबूत भी हाथ लगा है। ऐसे में जहां लगातार मुस्लिम पक्ष हिंदू पक्ष के इस दावे को नकार रहा है, वहीं Gyanvapi में सर्वे का काम जैसे ही पूरा हुआ और परिसर में शिवलिंग मिलने की बात सामने आई, वैसे ही कुछ मुस्लिम महिलाओं ने इस पर खुशी जाहिर की। मुस्लिम महिला फाउंडेशन की सदस्य नजमा परवीन ने मामले में साफ कहा है कि काशी में भगवान शिव का मिलना ही अपने आप में बहुत बड़ा सबूत है कि काशी बाबा विश्वनाथ की नगरी है। इस अवसर पर हिंदू महिलाओं के साथ मिलकर मुस्लिम महिलाओं ने ढोल नगाड़े बजाकर शिव तांडव स्त्रोत का पाठ किया। इसके साथ ही परवीन ने मुस्लिमों से अपील की है कि अब उस स्थान को तत्काल खाली कर देना चाहिए और उसे हिंदू भाइयों को सौंप देना चाहिए। परवीन ने सीधे ही इस्लाम का हवाला देते हुए ये बात कही कि जहां नमाज अदा की जाए वो जमीन और आसमान अपना होना चाहिए, कब्जे वाली जगह पर नमाज कबूल नहीं होती। ऐसे में सवाल उन कट्टरपंथियों से किया जाना चाहिए कि ये लोग जो अब तक इस मामले में लगातार बरगलाने का काम कर रहे थे, सर्वे रोके जाने की कोशिशें कर रहे थे, तो वो अब इन मुस्लिम महिलाओं की इन बातों के बाद क्या कहेगा? उन्हें काफिर बता देगा या इनके खिलाफ फतवा जारी कर देगा?
इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता है कि काशी की जिस जमीन पर ज्ञानवापी मस्जिद है, वहीं पर हिंदू मंदिर होने के एक या दो नहीं तमाम सबूत मिले हैं, लेकिन फिर भी मुस्लिम पक्ष इसे बार-बार नकार रहा है। हालांकि मुस्लिम पक्ष कितना भी सबूतों पर पर्दा डाल ले, लेकिन सच्चाई एक ना एक दिन सामने आएगी ही। और अब तो सुप्रीम कोर्ट से भी इन्हें लताड़ पड़ गई है, जहां सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में दखल देने से इनकार कर दिया है। इसके साथ ही शिवलिंग को प्रोटेक्ट किए जाने के आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। वहीं Varanasi कोर्ट से भी कमिश्नर को मामले में रिपोर्ट सौंपे जाने के लिए समय दिया गया है, जिसका मतलब साफ है कि विवादित ढांचे पर कुछ तो ऐसा जरूर मिला है जिसके बाद मुस्लिम पक्ष समेत उन तमाम लोगों का मुंह बंद होने वाला है जो इसे मुसलमानों को परेशान करने का महज तरीका बताते आए हैं। यहाँ ज्ञानवापी विवादित ढांचे में शिवलिंग मिलने से मुस्लिम पक्ष बौखला गया है, तो वहीं अब इसका असर Mathura के Shahi Idgah मस्जिद पर भी देखने को मिल रहा है। Mathura के Shahi Idgah मस्जिद को लेकर नई याचिका दायर हुई, जिसमें इसे तत्काल सील किए जाने की मांग की गई है। इस मामले में सुनवाई के बाद सिविल कोर्ट ने याचिका को स्वीकार कर लिया है। साथ ही अब सुनवाई के लिए 1 जुलाई का समय तय किया गया है। मामले में यह आशंका जताई गई है कि वहां सबूत मिटाए जा सकते हैं, ऐसे में उसे सील करने का आदेश देकर अदालत साक्ष्य की सुरक्षा सुनिश्चित करे। इस याचिका में मांग की गई है कि न सिर्फ Shahi Idgah मस्जिद में सुरक्षा कड़ी की जाए, बल्कि अंदर आने जाने पर भी रोक लगे और इसके लिए एक विशेष सुरक्षा अधिकारी की नियुक्ति की जाए। मामले में याचिकाकर्ता का कहना है कि श्री कृष्ण जन्मभूमि के अवशेषों के साथ छेड़छाड़ की गई तो इस जगह का चरित्र बदल जाएगा और फिर इसकी मुक्ति के लिए जो मामला कोर्ट में चल रहा है उसका कोई आधार नहीं रह जाएगा। हिंदू प्रतीक चिन्हों को नष्ट होने से बचाने के लिए मस्जिद को सील किया जाना आवश्यक है। ऐसे में मांग की गई है कि ज्ञानवापी की तर्ज पर यहां भी सीआरपीएफ तैनात की जाए। जिस तरह से ज्ञानवापी मस्जिद में सर्वे को रोके जाने की तमाम कोशिशें की गई, मंदिर के सबूतों को मिटाए जाने के प्रयास किए गए और तो और वजू खाने का सर्वे ना किया जा सके, जो राज उसमें न जाने कितने सालों से दफन था वो बाहर ना आ सके, इसके लिए टीम तक को गुमराह किया गया। और तो और वजू करने वाले तालाब में मछलियां तक डाली गई, जिससे वहां का सर्वे ना किया जा सके और शिवलिंग का सच कभी बाहर ना आ सके। इन सभी बातों को देखते हुए अब सवाल Shahi Idgah मस्जिद पर भी उठने लगे हैं। वो Shahi Idgah मस्जिद जहां लंबे समय से श्री कृष्ण जन्मभूमि होने का दावा किया जा रहा है, उसमें भी जिस तरह से सर्वे और वीडियोग्राफी किए जाने की मांग की गई है, उसके बाद से ही हिंदू पक्ष को ज्ञानवापी की तर्ज पर ही Shahi Idgah से भी सबूत मिटाए जाने को लेकर चिंता जताई जा रही है। लेकिन अब कोर्ट ने याचिका स्वीकार कर ली है, जो मुस्लिम पक्ष के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है।
एक तरफ तो लगातार हिंदू पक्ष ने मंदिरों को तोड़कर मस्जिद बनाए जाने के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है, वहीं दूसरी तरफ पंजाब में मान सरकार की मुश्किलें बढ़ गई हैं। वहां अब किसानों ने पंजाब सरकार के खिलाफ आंदोलन का बिगुल फूंक दिया है। किसान दिल्ली की तर्ज पर पक्का मोर्चा लगाने के लिए 17 मई को चंडीगढ़ की तरफ कूच कर गए। मोहाली पुलिस ने उन्हें रोकने के लिए बैरिकेडिंग्स की, लेकिन गुस्साए किसानों ने पुलिस के बैरिकेड्स को भी तोड़ दिया। वहीं जब दूसरे बैरिकेड्स पर उन्हें रोक लिया गया तो किसानों ने वहीं पक्का धरना लगाने का ऐलान किया। वहीं किसान नेताओं के कहने के बावजूद कुछ नौजवान चंडीगढ़ की तरफ कूच करने की कोशिश में थे, लेकिन किसान नेताओं की तरफ से सख्ती कर उन्हें रोक दिया गया। नौबत ये आ गई कि किसानों के प्रदर्शन को देखते हुए चंडीगढ़ पुलिस ने सीमाएं सील कर दी। किसानों ने मान सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए ये धमकी दी है कि उन्हें जहां भी रोका गया तो वो वहीं धरना दे देंगे। ऐसे में किसानों के आंदोलन का बिगुल फूके जाने के बाद मान सरकार के पसीने छूट गए हैं। प्रदर्शन से घबराई सरकार ने उन्हें मीटिंग के लिए बुला लिया। खुद अधिकारी बस में किसानों को चंडीगढ़ स्थित पंजाब भवन में ले गए और उन्हें मनाने की पूरी कोशिश करते रहे। किसान संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले मोहाली पहुंचे। किसानों ने बताया कि सरकार उनके संघर्ष को हल्के में ले रही थी। किसानों ने यह संघर्ष इसीलिए शुरू किया है क्योंकि पंजाब सरकार ने इस बार किसानों को एक साथ धान की रोपाई ना करने को कहा है। इसके लिए राज्य को 4 जोन में बांटा गया है। इसके तहत 18, 20 और 22 जून को 6-6 जिलों और बचे 5 जिलों में 24 जून से धान की रोपाई होगी। सरकार ने यह कदम बिजली की कमी दूर करने के लिए उठाया। किसान इसका विरोध कर रहे हैं। वो ऐलान कर चुके हैं कि तय वक्त पर सभी जगह रोपाई होगी। किसानों का कहना है कि किसानों को धान रोपाई के लिए पर्याप्त बिजली मुहैया करवाने का जिम्मा सरकार का है, वो इसे पूरा करे। इसके अलावा किसान गेहूं पर भी प्रति एकड़ 500 रुपए मुआवजे की मांग कर रहे हैं। इन सब के बाद आप सरकार के लिए बड़ी मुश्किलें खड़ी होती नजर आ रही है। यही किसान जब दिल्ली की सीमा पर केंद्र की ओर से लाए गए 3 कृषि कानूनों का विरोध कर रहे थे, तब तो केजरीवाल इनके पालन पोषण में लगे थे। रहने की व्यवस्था से लेकर इनको फ्री बिजली पानी मुहैया करवाने तक केजरीवाल ने सब कुछ किया था। और अब यही किसान जब पंजाब सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं तो केजरीवाल के चहीते भगवंत मान इन पर लाठी डंडे बरसा रहे हैं। क्यों? अब भी करने दो प्रदर्शन, वैसे ही अपनी राजनीति चमकाओ जैसे दिल्ली में चमकाने लगे थे। जिन किसानों का केजरीवाल ने पालन पोषण किया, अब वही किसान केजरीवाल के खिलाफ मोर्चा खोलने पर आ गए हैं। क्योंकि पहले तो केजरीवाल ने बड़े-बड़े वादों के तहत पंजाब में लोगों के वोट हासिल किए और अब जब सरकार बन गई तो अपनी असलियत दिखा दी।
किसानों ने मान सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया तो केजरीवाल की भी कश्मीरी पंडितों पर हेकड़ी निकल गई। कश्मीरी पंडित राहुल भट्ट की हत्या पर दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने बयान देते हुए कहा है कि राहुल भट्ट की हत्या के बाद हमारी सेना ने 24 घंटों के अंदर दो आतंकवादियों को मार गिराया, लेकिन पूरा देश इस बात से चिंतित है कि कश्मीर में आज भी कश्मीरी पंडित सुरक्षित क्यों नहीं हैं। उन्होंने घटना के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर रहे कश्मीरी पंडितों पर हुए लाठीचार्ज को भी गलत बताया और कहा है कि ऐसा करने वाले अफसरों को बर्खास्त किया जाए। इसके साथ ही उन्होंने सरकार से गुजारिश की है कि कश्मीरी पंडितों को वापस कश्मीर में बसाने के लिए जो भी सुरक्षा व्यवस्था करनी पड़े, जितना भी खर्च हो वो किया जाए। आतंकी समझ लें कि अगर उन्होंने कश्मीरी पंडितों की तरफ गलत इरादे से देखा भी तो उन्हें भारत बख्शेगा नहीं। अब ये वही केजरीवाल हैं जो अभी कुछ समय पहले इन्हीं कश्मीरी पंडितों के दर्द पर बनी विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स का मजाक खुलेआम विधानसभा में उड़ा रहे थे। तब लोगों ने इन्हें जमकर लताड़ लगाई थी। अब इनकी हेकड़ी निकल गई और एकदम से ही केजरीवाल ने फिर अपनी राजनीति के तहत कश्मीरी हिंदुओं के पक्ष में पलटी मार ली। लेकिन जो मजाक केजरीवाल ने कश्मीरी हिंदुओं का उड़ाया है, क्या उसकी भरपाई इतनी आसान है? क्या उसे इतनी आसानी से भूला जा सकता है? अगर केजरीवाल ये सोच रहे हैं कि पहले उन हिंदुओं का मजाक उड़ाकर उनके उस भयानक सच को नकार कर वो अब कश्मीरी हिंदुओं के पक्ष में बोलकर सरकार पर निशाना साधेंगे और अपनी राजनीति चमका लेंगे, तो वो ये समझ लें कि जो हरकत उन्होंने भरे विधानसभा में की थी उसके बाद उसे भुलाया जाना इतना आसान नहीं है, ना ही वो उसकी भरपाई कभी कर पाएंगे। चक्रव्यूह में मेरे साथ आज इतना ही। कल फिर कौन किसके चक्रव्यूह में फंसेगा नए मुद्दों के साथ पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV.